दोस्तों स्वागत हैं आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल पर सुबा उठकर पत्नी के ये एक काम करने से खुल जाता है पती का भागी जी हां दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको यही बताने बाले हैं कि सुबा उठकर पत्नी वे कौन से काम करें जिससे उसके पती का भाग बदल जाए और वो माला माल हो जाए तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक जरूर कर दीजाए क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं और डेली इसी परकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकान को प्रेस कीजिए दोस्तों हिंदु धर्म में शास्त्रों के अनुसार पत्नी को पती का अर्धांगनी कहा गया है जिया दोस्तों माना जाता है कि पत्नी के भाग का पती के भाग पर बहुत असर रहता है यही कान है शादी के बाद किसी भी ब्यक्त के भाग में बदलाव आता है दोस्तों ये कहा जाता है कि पती बृता पतनी चाहे तो पती की बिगड़ी किसमत को एक पल में बदल देती है दोस्तों किसी बैक्ति का भाग साथ नहीं दे रहा है तो जीवतिस शास्त्र में कुछ उपाय बताये गए हैं अगर इन उपायों को पतनी करे तो पती का भाग चमक सकता है और जीवन में खुशाली आ सकती है जी हां दोस्तों आईए जानते हैं कि पती का भाग बदलने के लिए पतनी को कौन से उपाय करने चाहिए तो दोस्तों वीडियो को बिना इसकी किये हुए लास तक जरूर देखिए और अच्छी तरह से समझिए क्योंकि आज का वीडियो आपके बहुत काम का होने वाला है चलिए दोस्तों अब आपको बताते हैं वे कौन से कार हैं जो एक पतनी को सुबा उटकर करना चाहिए दोस्तों जैसा कि अक्सर हम अपने घरों में सुनते हैं कि महिलाएं लच्छिमी होती है हिंदू सास्त्रों में भी इस्त्रियों को लच्छिमी का सोरूप माना गया है माना जाता है कि जो इस्त्री हर दिन पूजा पाठ करती है उसका फल पती को अवश्य मिलता है दोस्तों घर में महिलाओं को हर दिन सुबा उठकर सबसे पहले इसनान करना चाहिए उसके बाद तुलसी जी को एक लोटा जल अर्पित करना चाहिए इसके बाद तुलसी माता से परेशानियों को दूर करने की पराथना करनी चाहिए दोस्तों घर की महिलाओं को हर दिन सुबा में इसनान ध्यान करने के बाद तावे की लोटे में जल लेकर पूरे घर में छिड़काव करना चाहिए दोस्तों ऐसा करने से घर शुद रहता है और किसी तरह की नकारात्मक शक्ती घर में प्रवेस नहीं करती है तो हमारी महिलाओं को एडवाइज है कि वो सुबा उटकर ये कार अवश्य ही करें इससे आपके घर में खुशाली और धंदान हमेसा बना रहेगा दोस्तों ऐसा माना जाता है कि इन उपायों को करने से घर में सुक्षान्ती और तरक्की का बास होता है साथ ही घर में सुमर्दी आती है ऐसे में घर की महिलाओं को ये उपाय हर दिन करने चाहिए ताके घर में शुक्षान्ती बनी रहे और घर की तरक्की हो और पती का इससे भागे भी बदलता है और जब पती का भागे बदलेगा तो आपका भी भागे बदलेगा और आपके घर में देवी देपताओ ओक्सुक सुमर्धी का वास होगा तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने आपको शास्त्रों में बर्लित कुछ महत पूंट टिप्स आपके साथ साजा की वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए और इस चांकारी को दोस्तों के साथ वाट सा फेस्बुकादी पर दिल खोल कर शेर कीजिए क्योंके जितने जैदा लोगों तक ये बात पहुंचेगी उतना ही लाब होगा और चैनल पर नया विजिट किया हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन जरूर दबाईए ताके आपको फ्यूचर में मिलते रहें नए नए वीडियो ऐसे ही चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक आप रहें इस्टे मोटिवेट इस्टे फियरलेस जैहिंद